Hello guys, welcome back to Mass Study. दोस्तों, narration एक ऐसा टॉपिक है जो हर एग्जाम में आता है। आज मैं आपको narration के बहुत ही शानदार ट्रिक्स बताऊंगा। आज आपको बताऊंगा कि कैसे हम डायरेक्ट स्पीच से indirect speech में किसी भी सेंटेंस को कन्वर्ट कर सकते हैं। एग्जाम में आपको एक डायरेक्ट स्पीच दिया जाएगा, यानी कि डायरेक्ट सेंटेंस दिया रहेगा, आपको उसको इनडायरेक्ट में करना होगा। और अगर आप किसी अच्छे एग्जाम को दे रहे हैं, यानी कि एग्जाम का लेवल अगर टफ है, तो आपको इनडायरेक्ट सेंटेंसेस दिया रहेगा, मतलब indirect speech दी रहेगी और आपको वो बोलेगा कि इसको डायरेक्ट में करके दिखाओ। तो आज हम समझेंगे कि narration क्या होते हैं, डायरेक्ट स्पीच क्या होती है, indirect speech क्या होती है, कैसे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं, सारे रूल्स को हम समझेंगे। मुझे पता है कि एक क्लास में सब कुछ पढ़ाना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों देखिए, सबसे पहली बात तो हम ये समझते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है। सबसे पहले हमें इस बात को समझना पड़ेगा कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है narration का। तो देखिए, एक सेंटेंस मैं आपको दिखाता हूं। He said, sentence बड़ा देखिए आराम से, सेंटेंस है he said I am busy. ठीक है, ये एक डायरेक्ट स्पीच है, मतलब narration को क्या है, हमने दो भागों में बांटा है। कितने भागों में बांटा है? हमने narration को दो भागों में बांटा है। एक है आपका डायरेक्ट और एक है आपका indirect speech. ठीक है, तो ये जो है ना, ऐसा सेंटेंस जो इन्वर्टेड कॉमा में आता है, है ना, और जो स्पीकर के एज इट इज वर्ड्स होते हैं, इसे डायरेक्ट स्पीच कहा जाता है। और जब हम एग्जाम में हमको बोला जाएगा कि इसे इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करो, क्या बोला जाएगा कि इसे आप indirect speech में कन्वर्ट करो, तो आप क्या करेंगे, ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है इसको वैसे के वैसे लिखेंगे, he said, ये इन्वर्टेड कॉमा हटा के आप दैट लिखेंगे, आई को सब्जेक्ट से रिप्लेस करके ही में कन्वर्ट कर देंगे, इज एम आर को पास्ट में बना देंगे he was, और यहां पर सेंटेंस आ गया आपका बिजी। अब यहां पर ध्यान से देखिए साथियों, यहां पर क्या चेंजेस हुए हैं। एक था sentence he said I am busy, उसने कहा मैं व्यस्त हूं। दूसरा सेंटेंस है he said that he was busy. मतलब हमें यही तो समझना है। अगर आपको narration समझना है तो आपको यह समझना पड़ेगा कि भाई मुझे डायरेक्ट स्पीच को जब मैं indirect speech में कन्वर्ट करूंगा तो मुझे क्या-क्या चेंजेस करना है। हमें आज ये समझना है कि हमने he said को तो वैसा का वैसा लिखा है ना, लेकिन हमने क्या किया, लेकिन यहां थोड़ा सा ज्यादा इरेज हो गया, लेकिन हमने क्या किया कि हमने भाई दैट क्यों लगाया, हमने क्या लगाया, हमने वॉज क्यों लगाया। देखो ही सेड वैसा का वैसा, हमने इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर दैट क्यों लगाया, हमने इस आई को ही क्यों बना दिया, हमने इस वॉज को एम को वॉज क्यों बना दिया, बाकी बिजी तो वैसा का वैसा है। तो यही तो हमें स्टडी करना है। अगर हमें एग्जाम में ये याद रह जाए कि हमें कब is M R को वॉश करना है, हमें कब इन्वर्टेड कॉमा हटाकर दैट लगाना है, हमें कैसे प्रोनाउन के चेंजेस करने हैं, यही समझना ही narration है ग्रामर की भाषा में। अब बात आती है कि narration होते क्या है। देखिए narration का मतलब होता है किसी भी चीज को नरेट करना। इसका बेसिक मीनिंग क्या होता है कि किसी भी चीज को क्या करना, नरेट करना, एक्सप्लेन करना, बताना, समझाना। अब नरेट दो तरीके से होता है। एक नरेट जो नरेट होता है ना, या तो वो डायरेक्ट होता है या फिर वो क्या होता है, इनडायरेक्ट होता है। अगर मैंने तुमसे कुछ कहा और तुम मेरे सेंटेंसेस को वैसे के वैसे बोलोगे तो वो डायरेक्ट स्पीच हो गया, और अगर मेरे सेंटेंसेस में बदलाव करके बोलोगे तो वो indirect speech हो गया। मतलब ये जो होता है ना, ये होता है स्पीकर के एक्चुअल वर्ड्स। उसने क्या कहा था कि मैं बिजी हूं, अगर मैं ऐसा बोलूं कि उसने कहा कि मैं बिजी हूं तो ये डायरेक्ट स्पीच कहलाएगी, क्योंकि I am busy ये किसके शब्द थे, इस बंदे के शब्द थे। लेकिन जब मैं उसे समय, कुछ समय बाद बोलूंगा तो मुझे इसमें टेंसेस के बदलाव करने पड़ेंगे, हर जगह बदलाव करना पड़ेगा ताकि सेंटेंस का मीनिंग सही निकले। इसलिए मैंने क्या किया कि डायरेक्ट में स्पीकर के वैसे के वैसे वर्ड्स होते हैं और इनडायरेक्ट में क्या होता है, हम कुछ बदलाव करते हैं। वो बदलाव किसके हो सकते हैं, वो बदलाव टेंस के हो सकते हैं, वो बदलाव प्रोनाउन के हो सकते हैं, वो बदलाव कुछ एडवर्ब्स के हो सकते हैं। समझ में आया? आगे बढ़ जाते तो हमें यही ध्यान रखना है। देखिए narrations को शॉर्टकट भाषा में कहें तो narration को दो भागों में बांट दिया, डायरेक्ट स्पीच, indirect speech. एक बार और आपको समझा देता हूं कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट होता क्या है। देखो कोई भी एग्जाम में आपको सेंटेंस आएगा तो यहां पर ऐसा आ सकता है he said, she said, और यहां पर आ गया कि I like, I like mango, ये सेंटेंस आ गया। तो ये जो है ना, ऐसा कोई भी सेंटेंस जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आता है वो डायरेक्ट स्पीच कहा जाता है, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर। जब इस इन्वर्टेड कॉमा को हम हटा देंगे तो वो क्या बन जाएगा, इनडायरेक्ट। लेकिन हमें कुछ बदलाव करने होंगे। जैसे he said जो होता है ना, इसे अंग्रेजी में क्या कहा जाता है, रिपोर्टिंग वर्ब कहा जाता है। बेसिक्स को समझते हैं। ये जो क्वेश्चन है ना, इसे अंग्रेजी में क्या कहा जाता है, रिपोर्टिंग वर्ब, और इसे कहा जाता है रिपोर्टेड स्पीच। बात को समझना, इसे क्या कहा जाता है, रिपोर्टेड स्पीच। मतलब जो डायरेक्ट स्पीच है उसके दो भाग हैं, बात को समझो।
डायरेक्ट स्पीच के कितने भाग हैं? देखो ऐसे समझो, narration क्या होता है? narration यानी नरेट करना, और narration को दो भागों में बांटा गया है, direct speech, indirect speech. Direct speech के फिर दो भाग हैं, कौन कौन से दो भाग हैं? ये जो क्वेश्चन आता है इन्वर्टेड कॉमा के बाहर का जो हिस्सा होता है he said, इसे बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब, मतलब जो रिपोर्टिंग वर्ब, जो वर्ब रिपोर्ट कर रही है और जो रिपोर्टिंग वर्ब बता रही है, तो जो, जो सेंटेंस इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होता है, जैसे I like mango, ये अंदर है तो इसे कहा जाता है रिपोर्टेड स्पीच। समझ में आया? उधर बाहर वाली रिपोर्टिंग वर्ब, अंदर वाली रिपोर्टेड स्पीच। तो ये डायरेक्ट स्पीच के दो पार्ट है। अब जब इसे हम कन्वर्ट कर देंगे, मतलब स्पीकर के जो वर्ड्स थे, स्पीकर का जो सेंटेंस था जिसने भी बोला, उसको जब हम बदल देंगे तो उसे indirect speech कहा जाएगा। ये कॉमा, ये जो ब्रैकेट है ना, ये जो इन्वर्टेड कॉमा है ना, इसको हटा देंगे। तो सबसे पहले जो रिपोर्टिंग वर्ब होती है ना, इसमें कोई चेंजेस नहीं करते हैं। तो हमने क्या किया, यहां पर देखिए he said वहां लिखा था, यहां पर भी he said लिख दिया। अब ये जो इन्वर्टेड कॉमा है इसको हटा के हम क्या लगाते हैं, दैट लगा देते हैं। ठीक है, क्या लगा देते हैं, ये दैट लगा दिया। उसके बाद ना इसमें सारे बदलाव होते हैं। इस सेंटेंस को ऐसा का ऐसा नहीं लिखना है, इसमें चेंजेस करने होते हैं। वो चेंजेस के रूल्स होते हैं जो मैं आपको आगे बताऊंगा। जैसे ये आई है तो ये फर्स्ट पर्सन है, तो इसे रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट से बदलते हैं। तो रिपोर्टिंग वर्ब ये है, इसका सब्जेक्ट ही है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया he said that he. उसके बाद हमें टेंसेस को देखना होता है, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो इसे पास्ट इंडेफिनिट कर देंगे, यानी कि लाइक का क्या हो जाएगा, लाइक्ड हो जाएगा। उसके बाद यहां पर ऑब्जेक्ट है तो उसको वैसा का वैसा लिख देंगे, और इसको हमने इन्वर्टेड कॉमा के बाहर करके सेंटेंस बना दिया, he said that he liked mango. तो कितने बदलाव हुए, एक तो हमने दैट लगाया, हमने आई को ही बना दिया और हमने लाइक को लाइक्ड बना दिया, मतलब टोटल तीन चेंजेस हुए। तो आपको सिंपल भाषा में बताऊं दोस्तों कि आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट सेंटेंस बनाते समय तीन मेजर चेंजेस ध्यान रखने हैं। ऐसे तो बहुत सारे होंगे लेकिन तीन मेजर रखोगे तो हल्का हल्का पढ़ के जाओगे तो भी अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। कौन कौन से हैं वो? एक तो हमें इन्वर्टेड कॉमा हटाना है, दूसरा हमें प्रोनाउन को चेंज करना है, जो भी सब्जेक्ट होगा ना डायरेक्ट स्पीच में उसको चेंज करना है, तीसरा हमें वर्ब को भी चेंज करना है अकॉर्डिंग टू टेंस, तो टेंस को भी चेंज करना है। वह चौथा टेंस भी होता है, चौथी चेंजेस भी होता है। चौथा चेंज ये होगा कि जब कोई एक्स्ट्रा वर्ड्स आ जाएगा उसको भी हम बदल दें। तो ये एक बेसिक सा कंसेप्ट है narration को पढ़ते समय। तो चलिए आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं। दोस्तों ये हमारा all in one English grammar course है जो Mass Study App पर अवेलेबल है। आप ऐप पर जाएंगे और वहां पर इंग्लिश ग्रामर कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो सरकारी एग्जाम की तैयारी हो या प्राइवेट एग्जाम या दसवीं या बारहवीं का ही कोर्स क्यों ना हो, ऑल इन वन का मतलब होता है हर एग्जाम के लिए ये कोर्स क्या है, एप्लीकेबल है। तो जाइए Mass Study App पर, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट में है, जाके एक बार इस कोर्स को विजिट करिए। वीडियो क्लासेस के अलावा आपको वहां पर टेस्ट, नोट्स सब कुछ मिल जाएगा। आप क्लास इस कोर्स को कितनी बार भी अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है narration. हमने narration का एक बेसिक डिस्कशन देखा, अब हम एक एक रूल्स को, एक एक रूल्स को समझते हैं। थोड़ा टाइम लगेगा, narration को मैं कुछ पार्ट्स में कवर करूंगा, हो सकता है एक या दो या तीन लेक्चर भी लग जाए narration में, लेकिन मैं चाहता हूं कि दो तीन घंटे बैठ के पढ़ोगे तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखिए, अंग्रेजी भाषा में वक्ता को कहने के निम्नलिखित दो तरीके होते हैं। वक्ता यानी speaker. There are two ways to speak a sentence. पहला क्या है, वक्ता के शब्दों को ज्यों का त्यों कहना direct narration या फिर डायरेक्ट स्पीच कहलाता है। तो narration का एक और नाम क्या होता है, स्पीच। जैसे Ram said to me, Ram ने मुझे कहा, राम ने मुझे क्या कहा कि I shall go tomorrow, I shall go to Indore tomorrow. Ram ने मुझे कहा कि मैं कल इंदौर जाऊंगा। तो ये जो लाइन है ये किसके शब्द हैं, ये राम के शब्द हैं। राम ने मुझे कहा कि मैं इंदौर जाऊंगा, उसने जैसा मुझे बोला मैंने वैसा का वैसा रिपीट कर दिया कि I shall go to Indore tomorrow. तो जब हम किसी स्पीकर के सेंटेंसेस को एज इट इज बोलते हैं तो उसे कहा जाता है डायरेक्ट स्पीच, मतलब सीधा कहा, सीधा कहा गया वाक्यांश, ठीक है। लेकिन जब वक्ता के शब्दों का सारांश हम अपने शब्दों में कहना चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि उसने जैसा बोला वैसा का वैसा मैं बोलूं, मैं उसमें बदलाव करना चाहता हूं, तो उसको कहते हैं indirect speech. जैसे राम टोल्ड मी दैट, पहले सेंटेंस क्या था, यहां देखो, पहला सेंटेंस क्या था, यहां देखो कि Ram said to me I shall go to Indore tomorrow. तो हम इस सेंटेंस को यहां पर लिख लेते हैं। डायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस क्या था, Ram said to me I shall go to Indore tomorrow. ये किसके शब्द थे, राम के, ठीक है। तो ये राम के, अब मैंने क्या किया कि मैं नहीं चाहता हूं कि मैं ऐसा का ऐसा एज इट इज बोलूं। मैंने क्या किया कि जो सेट टू था ना, तो राम लिखा, सेट टू को मैंने टोल्ड कर दिया, मी लिख दिया, कॉमा हटाकर दैट लगा दिया, आई को ही कर दिया क्योंकि प्रोनाउन के चेंजेस होते हैं, है ना। उसके बाद शेल को मैंने वुड कर दिया, गो को तो गो ही रहने दिया, बाकी सेम रहने दिया, और ये टुमारो को मैंने नेक्स्ट डे लिख दिया। Means I have made some changes. तो शुद्ध भाषा में कहें तो जब हम स्पीकर के सेंटेंसेस को, स्पीकर के वर्ड्स को हम एज इट इज ना कहते हुए उसमें कुछ बदलाव कर देते हैं ताकि मीनिंग सही निकले, तो उस बदलाव वाले सेंटेंसेस को या उस बदले वाले सेंटेंसेस को, उस चेंज्ड सेंटेंसेस को हम क्या कहते हैं? narration कहते हैं। क्या बोलते हैं? narration बोलते हैं। आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। बेसिक बेसिक बातें मैं आज आपको बता देता हूं ताकि दिक्कत ना हो आपको, फिर हम एक एक करके नियम सारे शुरू करेंगे। सिस्टमेटिक पढ़ना है तो ऐसे ही पढ़ना पड़ेगा कि पहले कंसेप्ट को समझो, फिर हम आपको बताएंगे कि प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस को कैसे पास्ट इंडेफिनिट से बदलते हैं, ठीक है, पास्ट को कैसे हम पास्ट में ही बदल देते हैं, मॉडल्स को कैसे बदलते हैं, इंपरेटिव सेंटेंसेस का narration कैसे बनाते हैं, उसके अलावा लेट वाले सेंटेंसेस का narration कैसे बनाते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड का सेंटेंसेस कैसे बनाते हैं, ये सारे हम आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना सिखाएंगे। लेकिन आई नीड सम टाइम, एक लेक्चर में कवर नहीं हो पाएगा शायद, तो हो सकता है कि सेकंड या थर्ड पार्ट आए। आज हम बेसिक चीजें पढ़ेंगे। वक्ता को रिपोर्टर, वक्ता जो बोलने वाला होता है ना उसको रिपोर्टर कहा जाता है, रिपोर्ट रिपोर्टर कहा जाता है। वक्ता के बाद जिसे वर्ब के द्वारा आरंभ किया जाता है उसे रिपोर्टिंग। मैंने आपको बताया था कि जो पहला पार्ट होता है, मतलब हम बात कर रहे हैं डायरेक्ट स्पीच की, किसकी बात कर रहे हैं? डायरेक्ट स्पीच की बात कर रहे हैं कि डायरेक्ट स्पीच का जो सेंटेंस होता है ना उसमें जो पहला हिस्सा होता है जो बताता है कि ये बंदा करेगा, इसने बोला क्या, तो इसे रिपोर्टिंग स्पीच कहा जाता है या इसे रिपोर्टिंग वर्ब भी कहा जाता है। रिपोर्टिंग स्पीच बोल सकते हो, रिपोर्टिंग वर्ब भी बोल सकते हो। ही सेड टू मी, उसने मुझे कहा, तो ये रिपोर्टिंग वर्ब हो गई, रिपोर्टिंग स्पीच हो गई। सेकंड वाला पार्ट जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर रहता है उसे रिपोर्टिंग स्पीच कहा जाता है। I shall go to Indore tomorrow, ये रिपोर्टिंग रिपोर्टेड स्पीच है, ठीक है, मतलब कहा गया वाक्य। इसका हिंदी मीनिंग क्या हुआ? कहा गया वाक्य। अगला देखते हैं अब indirect speech के बारे में। जब हम किसी भी वाक्य को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाएंगे तो हमें ये रूल्स याद रखने हैं। कौन से रूल्स याद रखने हैं? ये वाले रूल्स। अगर आपको ये रूल्स, और ये एक बार की मेहनत है और कुछ कठिन नहीं है, मैं बता देता हूं आपको, दो बार इस क्लास को देखना पड़ेगा। अगर narration समझना है तो एक बार समझो और सेकंड टाइम पेन कॉपी लेके बैठोगे तो खुद कर पाओगे, मेरी गारंटी है। देखो सबसे पहली बात, जब भी हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो इन्वर्टेड कॉमा हटा दिए जाते हैं। समझ में आया? इन्वर्टेड कॉमा हटा देना है। रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच को जोड़ने के लिए कंजंक्शन, कंफ्यूज नहीं होना है, ये नहीं सोचना है कि सर रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, रिपोर्टेड स्पीच क्या। अरे भाई पहला हिस्सा रिपोर्टिंग, दूसरा हिस्सा रिपोर्टेड, ये रिपोर्टिंग, ये रिपोर्टेड, ये रिपोर्टिंग, ये रिपोर्टेड। तो रिपोर्टिंग स्पीच क्या है? बाहर वाला, रिपोर्टेड, रिपोर्ट हो चुका है, ये अंदर वाला। तो क्या बोल रहा है कि सेकंड नियम ये बोलता है कि इन दोनों को जोड़ने के लिए क्या लगाते हैं? दैट लगाते हैं। यही तो करेंगे ना, दोनों को जोड़ेंगे तभी तो क-, ये दैट क्यों लगा? ताकि ये हम ब्रैकेट को हटा सकें। ये जो इन्वर्टेड कॉमा है ना, इसको तोड़ने के लिए हम क्या लगाते हैं? दैट लगाते हैं। तो नियम वही बोल रहा है कि भाई रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच को जोड़ने के लिए हमें क्या लगाना होता है? दैट। आप देखो इनिशियल लेवल पर तो हम दैट लगाते, लेकिन आगे जाके जब हम एडवांस वाले, जब हम indirect speech पढ़ेंगे ना, एडवांस के narration पढ़ेंगे, तो वहां पर व्हाट, इफ, वेदर, वाई ये शब्द भी हम लगाएंगे, लेकिन वो आगे आएगा। इनिशियल लेवल पर यू नीड टू रिमेंबर कि हमें सिर्फ दैट ही लगाना है। समझ में आया कि नहीं आया? हमें क्या लगाना है? सिर्फ और सिर्फ दैट लगाना है। रिपोर्टिंग वर्ब में भाव के अनुसार बदलाव किया जाता है। देखो रिपोर्टिंग वर्ब यानी ये वाली, इसमें भाव के अनुसार बदलाव क्या किया जाता है कि अगर यहां पर सेट टू है तो उसे टोल्ड में बदल दिया जाता है। समझ में आया? सेट टू को काय में बदलेंगे? टोल्ड में बदलेंगे। आगे जाने पर सेट टू को हम requested to, order to, advice to, जैसे हमने पैसिवाइज में किया था उस तरीके से बदलेंगे। अगर आपने मेरा पैसिवाइज का क्लास नहीं देखा है तो ग्रामर की सीरीज ही पूरी बनी हुई है, जाइए आप देखिए प्लेलिस्ट में ग्रामर कोर्स के नाम से, ठीक है। तो वो यही बोल रहा है कि भाव के अनुसार बदला जाता है, मतलब वो जो सेट टू है ना उसे कभी-कभी टोल्ड कर देते हैं। रिपोर्टिंग वर्ब के टेंस के अनुसार रिपोर्टेड स्पीच में बदला जाता है। अब इसका मतलब क्या हुआ? रिपोर्टिंग वर्ब के टेंस के अनुसार, देखो अगर ये पास्ट टेंस में है, अगर ये पास्ट टेंस में है तो ही अंदर टेंस के चेंजेस होते हैं। अगर यहां पर होता कि he says to me, says होता, प्रेजेंट टेंस होता, अगर हमारी रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में या फिर फ्यूचर में होती तो अंदर कोई टेंस के चेंजेस नहीं होते, बाकी बदलाव होते, टेंस के चेंजेस नहीं होते। लेकिन अगर ये पास्ट में है तो, तो अंदर टेंस के चेंजेस होंगे। जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि यहां पर जो लाइक था, यहां पर जो लाइक था मैंने उसे लाइक्ड कर दिया। ये लाइक को मैंने यहां पर लाइक्ड क्यों किया? क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में थी। तो रि-, तीन टेंस होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। तो अगर रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट में होगी तो हमें टेंस के बदलाव करने हैं, नहीं तो नहीं करने। ये पांचवा नियम। आगे देखते हैं, देखिए डायरेक्ट स्पीच को indirect speech बदलने के नियम क्या क्या नियम है? मुख्य तीन नियम है। एक तो चेंज ऑफ प्रोनाउन। अब चेंज ऑफ प्रोनाउन क्या होती है दोस्तों? देखिए चेंज ऑफ प्रोनाउन ये होती है, he said I am busy. ये आपने वाक्य देखा था, ये इजी वाक्य इसलिए आपको बता रहा हूं। He said I am busy. अब जब मैं इसे कन्वर्ट करता हूं तो ये भी प्रोनाउन है ही, तो he said तो मैंने वैसा का वैसा लिखा और यहां पर क्या लगा दिया, दैट। अब ये जो आई है ना, चेंज ऑफ प्रोनाउन, ये आई को मैं बदल दूंगा। आई भी एक प्रोनाउन है, ही भी एक प्रोनाउन है, लेकिन फर्स्ट पर्सन है तो इसे मैं ही से बदल देता हूं। तो इसको बोलते हैं चेंज ऑफ प्रोनाउन। वो मैं आपको आगे बताऊंगा वन टू थ्री वाला नियम। दूसरा नियम क्या है, चेंज ऑफ टेंस या वर्ब। अब हमें अगर ये रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है, मेरी बात को ध्यान सुनना, अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है, ये पास्ट में है ना, सेड लिखा हुआ है तो पास्ट में है, तो हम अंदर क्या करेंगे, इसके टेंस को बदल देंगे। तो अगर वो प्रेजेंट इंडेफिनेट का है तो उसको पास्ट इंडेफिनेट कर देंगे। तो यहां पर इज एम आर की जगह वॉज हो गया, ही के साथ वॉज लग गया, ठीक है। उसके बाद चेंज ऑफ सर्टेन वर्ड्स, तो इस बिजी को नहीं बदलेंगे, लेकिन अगर यहां पर देखो, अगर यहां पर इस सेंटेंस में अगर ऐसा वाक्य होता, ऐसा पूरा वाक्य कि आई एम बिजी नाउ, मैं अभी बिजी हूं, तो यहां पर इस नाउ को हम क्या कर देते, देन कर देते। हम नाउन को क्या कर देते हैं, देन कर देते। तो यहां पर ये तीन चेंजेस ध्यान रखना है। अब हमें यह देखना है कि सर चेंज ऑफ प्रोनाउन क्या होता है, तो मैं आपको पूरा समझाता हूं, फिर आपको बताऊंगा टेंस का चार्ट बनवाऊंगा, फिर आपको बताऊंगा चेंज ऑफ सर्टेन वर्ड्स, कौन कौन से वर्ड्स को बदल देना है, जैसे नाउ को देन करना है, हियर को देयर करना है, गो को कम करना है, कम को गो करना है। समझ में आया? तो समझते हैं, समझ, इतना कंसेप्ट समझ में आ गया। हमें यह समझना है कि तीन नियम याद रखने हैं, प्रोनाउन को बदलना है, टेंस को बदलना है और कुछ वर्ड्स को बदलना है। आगे देखते हैं। देखिए पहला नियम क्या है, चेंज ऑफ प्रोनाउन क्या होता है, इसको आप समझ लीजिए। चेंज ऑफ प्रोनाउन क्या होता है, आपको इतना तो पता है कि प्रोनाउन सात होती है। पहले आप प्रोनाउन को समझो, प्रोनाउन क्या क्या होती है, तो पहले हम प्रोनाउन को समझ लेते हैं। प्रोनाउन, प्रोनाउन होती है आपकी ही, आपकी शी, आपकी इट, आपकी आई, आपकी वी, आपकी दे और आपकी यू। कितनी हो गई total? Seven. He, she, it, I, we, they, you. ये सात प्रोनाउन होती है, इन्हें हमें बदलना होता है according to tense. Reported speech में आए फर्स्ट पर्सन, रिपोर्टेड स्पीच में आए फर्स्ट पर्सन के प्रोनाउन को रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के पर्सन नंबर और जेंडर के अनुसार बदला जाता है। अभी आपको यह समझाना पड़ेगा कि फर्स्ट पर्सन क्या होता है, सेकंड पर्सन क्या होता है, थर्ड पर्सन क्या होता है, ठीक है, ये मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। चलिए देखिए, बात को समझिए। वैसे मैंने प्रोनाउंस में बताया है पर्सन्स इन पर्सन्स लिख लेते बस, ठीक है। अब अंग्रेजी में जो पर्सन होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। देखिए, एक होता है आपका फर्स्ट पर्सन, एक होता है आपका सेकंड पर्सन और एक होता है आपका थर्ड पर्सन। यहां पर्सन मतलब पीआर लिख देता हूं।
अब भैया फर्स्ट पर्सन क्या होता है? तो फर्स्ट पर्सन कहा जाता है आई और वी को, मैं या फिर हम, ये दोनों फर्स्ट पर्सन में आते हैं। यू जो आता है वो आता है सेकंड पर्सन में, और थर्ड पर्सन में बाकी जो बचे हुए छूटे वो सब आ जाएँगे, ही, शी, इट और दे, ये चार लोग आ जाएँगे किसमें? ये चार लोग आ जाएँगे आपके थर्ड पर्सन में। समझ में आया? ये मैंने प्रोनाउन वाले लेक्चर में आपको बताया है, ठीक है। फर्स्ट पर्सन में किसको रखा? आई और वी को। सेकंड पर्सन, जब मैं जब भी मैं बोलूं फर्स्ट पर्सन आई वी आना चाहिए, सेकंड पर्सन यू आना चाहिए, थर्ड पर्सन ही शी इट और दे यू। समझ में आया? ही शी इट और सिर्फ दे, ठीक है। अब देखिए कोई छूटा तो नहीं, एक दो तीन चार पांच छह सात। अब अगर ये फर्स्ट पर्सन है, है ना, ये फर्स्ट पर्सन है, तो जब हम चेंज करेंगे तो फर्स्ट पर्सन को हमेशा सब्जेक्ट से बदला जाता है। किससे बदला जाता है? सब्जेक्ट से। सेकंड पर्सन को हम बदलते हैं ऑब्जेक्ट से बदलते हैं, और थर्ड पर्सन को हम बदलते हैं किसी से नहीं, नो चेंज। बात समझना, क्लियर हो जाएगी अच्छे से। जब हम बदलाव करते हैं ना टेंस में, तो हम जब हमने देखा कि रिपोर्टिंग वर्ब कायम है पास्ट में, है ना, तो हम बदलाव ऐसे करेंगे। देखो एक सेंटेंस आया, ही सेड, उसने कहा, she is, she, uh, I am ill, I am ill. अब आपको जब इसे बदलना हो, उसने कहा कि मैं बीमार हूं, तो देखो ही सेड तो वैसा का वैसा। अब ये इन्वर्टेड कॉमा हटाकर क्या लगाते हैं? दैट लगाते हैं। आप सबको पता है ना, मैंने नियम बताया अभी, ये दैट लगा दिया। अब यहां पर ये जो है ना, इसमें बदलाव करना है। अब जो आई है वो कौन सा पर्सन है बताइए? ये वाला जो आई है ये कौन सा पर्सन है? तो ये फर्स्ट पर्सन है। नियम क्या बोलता है? फर्स्ट पर्सन को किससे चेंज करोगे? सब्जेक्ट से बदलोगे। ये लिखा है आई और वी को सब्जेक्ट से बदलो। सब्जेक्ट किसका? रिपोर्टिंग वर्ब का। रिपोर्टिंग वर्ब, तो इसको बदलना है। रिपोर्टिंग वर्ब में सब्जेक्ट क्या है? ही है, क्योंकि ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, तो ही सब्जेक्ट है, तो यहां पर आई को हम क्या कर देंगे? ही कर देंगे। बाकी टेंस में हम इज एम आर को वॉज वर करते हैं, तो हमने वॉज लगा दिया और यहां पर इल वैसा का वैसा। आप समझ में आया क्या मैं कहना चाहता हूं? कि हमें अगर यहां पर आई और वी आया तो हमने किससे बदला? सब्जेक्ट। अगर यहां पर यू आता तो हम यहां पर ऑब्जेक्ट से बदलते, ऑब्जेक्ट है ही नहीं, ऑब्जेक्ट दिया होगा जब वो ऑब्जेक्ट यहां पर देगा। अगर यहां पे यू लिखेगा तो यहां पर ऑब्जेक्ट देगा। समझ में आया? अगर यहां पे वी होता तो भी हम उसे ही से ही बदल देते। तो फर्स्ट पर्सन को हम रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट से बदल देंगे। एक और क्वेश्चन करके देखते हैं, जैसे she said to me, I am playing cricket, I am playing रख लेते हैं। सेंटेंस क्या है? She said to me I am playing. अब इसको चेंज करना है, देखिए कैसे चेंज करेंगे। शी, ये सेट टू अगर आता है ना, अगर सेड अकेला है तो तो सेड ही लिखना है, लेकिन सेड के बाद अगर यहां पर टू लग जाए तो इस सेट टू को हम टोल्ड में कन्वर्ट कर देते हैं। कब करते हैं? अगर सेट के बाद टू लगाओ, मी, तो हमने सेट टू को टोल्ड कर दिया, तो she said to me, inverted comma को हटाकर क्या लगा दिया? दैट लगा दिया। अब बताओ ये कौन सा पर्सन है? तो दिमाग में क्या आ रहा? आई फर्स्ट पर्सन है, है ना। अब मान लीजिए फर्स्ट पर्सन की जगह पर यहां पर हम लिख देते हैं, यहां पर हम लिख देते हैं यू आर प्लेइंग, तुम खेल रहे हो। अब यहां पर आएगा मजा, क्योंकि हमने पर्सन को चेंज कर दिया, यू आर प्लेइंग, ठीक है। यहां पर लिखा हमने दैट। अब ये कौन सा पर्सन है भाई, जरा बताइए सब लोग मिलके, यू कौन सा पर्सन है? चार्ट को देखो, सेकंड पर्सन में यू आता है। अब सेकंड पर्सन को किससे चेंज करते हैं? ऑब्जेक्ट से। किसके ऑब्जेक्ट से? रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट से। तो रिपोर्टिंग वर्ब हमारी ये रही, बहुत बड़ी है रिपोर्टिंग वर्ब इस बार तो। तो मी है, ऑब्जेक्ट क्या है? मी है। देखो ये सब्जेक्ट हो गया शी, ये वर्ब हो गया, ये ऑब्जेक्ट। अब मी, तो मी को एज इट इज नहीं लिख सकते हैं क्योंकि मी ऑब्जेक्टिव फॉर्म में है, तो इसका सब्जेक्टिव फॉर्म क्या होगा? आई, क्योंकि यहां पर यू कौन सी पोजीशन में? यू यहां पर सब्जेक्ट की पोजीशन में, तो हमें इस ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में बदलना पड़ेगा। तो आई और कौन सा टेंस है? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, तो उसको कर देते हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस, तो आई वर प्लेइंग। समझ में आया कि नहीं आया? अब तो आ गया होगा, अरे अब तो आ गया होगा भाई, है ना, कुछ भी कठिन नहीं है। तो अब एक बात हमें और समझनी है, इतना समझ में आ गया, इसको हटा देते हैं। अब देखो हमें इतना समझ में आ गया सर कि फर्स्ट पर्सन क्या होता है, सेकंड पर्सन क्या होता है, थर्ड पर्सन क्या होता है। अच्छी बात है, समझ में आ भी जाना चाहिए, है ना। अब बात को समझो, देखो आई वी फर्स्ट पर्सन है तो इनकी फैमिली भी है ना, तो आई के जितने भी फैमिली के मेंबर होंगे वो सारे फर्स्ट पर्सन कहलाएंगे। जैसे आई के मेंबर्स कौन कौन से? आई के मेंबर्स माई है, आई से माई भी बनता है, आई से मी भी बनता है और आई से माइन भी बनता है। तो ये तीनों मेंबर भी इसके फर्स्ट पर्सन में आएंगे। वी के मेंबर्स कौन कौन से होते हैं? तो पहला तो आई का उल्टा क्या होता है? अस। फिर इसका पजेसिव फॉर्म क्या होता है? पजेसिव फॉर्म क्या, पजेसिव फॉर्म होता है आवर, और एक होता है आवर्स, ठीक है। ये पजेसिव नहीं है, ये एडजेक्टिव फॉर्म है। उसी प्रकार यू की सारी फैमिली सेकंड पर्सन कहलाएगी, चाहे वो यू हो या फिर वो यूअर्स हो, ये दोनों भी सेकंड पर्सन में ही आएंगे। उसी प्रकार इन सब के जितने भी फैमिली मेंबर्स होते हैं, जैसे ही की बात करूं तो ही की फैमिली मेंबर्स क्या क्या होते हैं? हीज होता है, बस कुछ नहीं होता है, और एक हिम होता है। ये दोनों को भी हम सेकंड, तो ये इस दोनों को तीनों, दोनों को भी हम थर्ड पर्सन मानेंगे। शी का कौन कौन होता है? तो हर होता है और हर्ज होता है, ठीक है। इट का तो इट ही होता है और दे का क्या होता है? तो दे के फैमिली मेंबर्स होते हैं, एक तो देम होता है और एक दियर होता है और एक दियर्स होता है। समझ में आ गया आपको? मैं अच्छे से लिखूं, वैसे मैंने प्रोनाउन में सारा समझाया है। दे का होता अपोजिट होता है देम, एडजेक्टिव फॉर्म होता है दियर और एक पजेसिव फॉर्म होता है दियर्स, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आप। तो प्रोनाउन का मतलब होता है, अगर आपको पूछा जाए कि चेंज ऑफ प्रोनाउन क्या होता है, तो इसमें एक नियम लागू होता है। उस नियम का आप चाहो तो शॉर्ट ट्रिक है इसकी, एक शॉर्ट ट्रिक है सन। शॉर्ट ट्रिक क्या है? सन। सन का मतलब क्या होता है पता है आपको? शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं, सन। तो सन और इसके नीचे लिख लो आप वन टू थ्री। सन यानी सब्जेक्ट को चेंज, फर्स्ट पर्सन को चेंज करो सब्जेक्ट से, सेकंड पर्सन को चेंज करो ऑब्जेक्ट से, और थर्ड पर्सन में कोई चेंज नहीं है। सो ऊपर लिख दो सन, नीचे लिख दो one two three. First person sun, S, S आनी सब्जेक्ट से, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट से, थर्ड पर्सन कोई चेंज नहीं। एन मतलब नो चेंज, इसका मतलब क्या हुआ? नो चेंज। समझ में आया? तो हम बदल देंगे, एस मतलब सब्जेक्ट, ओ मतलब ऑब्जेक्ट, ठीक है। सब्जेक्ट यानी फर्स्ट पर्सन, ऑब्जेक्ट यानी सेकंड पर्सन। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो यहां पर देखते हैं, अब यहां पर वो यही बोलना चाह रहा है कि हम क्या करते हैं, चेंजेस कर देते हैं। जैसे यहां पर देखिए एक एग्जाम्पल आपको दिया है, सीधे example, Radha said to me, Radha ने मुझे कहा, I shall do my job, मुझे अपनी जॉब, मैं अपनी जॉब करूंगी। तो देखो जब हम इसे इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे, इनडायरेक्ट में, तो राधा और सेड टू को हम क्या बना देंगे, टोल्ड बना देंगे। हमने टोल्ड क्यों बनाया? अगर ये सेड अकेला आता, अगर ऐसा लिखा हुआ आता ना, बात को समझो, अगर ऐसा लिखा हुआ आता कि राधा सेड, तो हम राधा सेड वैसा का वैसा लिखते, लेकिन अगर सेड के बाद टू लगा हुआ आ गया तो फिर हमें इस सेड टू को टोल्ड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हमने यहां पर इस सेड टू को टोल्ड लगा दिया। तो Radha told me, inverted comma हटाकर क्या लगा दिया, दैट लगा दिया। अब ये जो आई है ये कौन सा पर्सन है? तो ये फर्स्ट पर्सन है। नियम क्या बोलता है, यहां पे लिख दो, ये सन लिख लेना अपनी बुक में कि भाई फर्स्ट पर्सन होगा सब्जेक्ट से जाएगा, सेकंड पर्सन होगा ऑब्जेक्ट से जाएगा, थर्ड पर्सन होगा नो चेंज होगा। तो यहां पर देखो ये आई फर्स्ट पर्सन है तो सब्जेक्ट क्या है, राधा। राधा यानी कि शी, लड़की है तो शी मानना है, लड़का है तो ही मानना है। तो यहाँ पे इसको आई को हमने शी लिख दिया, नाम आए तो ही और शी से हिसाब से जज करना है।
तो शी लगा दिया। अब ये कौन सा टेंस है, फ्यूचर इंडेफिनेट है। तो आगे हम मैं आपको टेंसेस के चेंज भी पढ़ाऊंगा कि भाई फ्यूचर इंडेफिनेट को हम क्या करते हैं, विल को वुड कर देते हैं, शेल को, ठीक है। तो यहां पर हमने शी के हिसाब से क्या आना चाहिए, विल आएगा, तो हमने विल को वुड कर दिया। तो she would और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म do और माय जॉब। अब ये कौन सी फैमिली मेंबर का है, माय, इसको माय जॉब मत लिखना, इसकी फैमिली देखो तो ये आई की फैमिली का है, है ना। आई का कौन सा फॉर्म है, आई का एडजेक्टिव वाला फॉर्म है, ठीक है। तो उसी प्रकार हम इसको किससे चेंज कर रहे हैं, सब्जेक्ट से। सब्जेक्ट कौन है, राधा, राधा यानी शी, तो शी का ऑब्जेक्टिव वाला एडजेक्टिव वाला फॉर्म क्या होगा, हर। तो यहां पर हमने हर लगाया। तो सेंटेंस क्या बना, Radha told me that she would do her job. मतलब बहुत अलर्ट होके चलना पड़ता है। जब आप narration बनाते हैं तो you have to be active, थोड़ी सी भी गलती की गड़बड़ हो जाएगी, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला सेंटेंस देखिए, I said, मैंने कहा, I am not playing football. मैंने क्या कहा, I am not playing football, ठीक है। हम बनाते हैं इसको भैया। आप देखो यहां पर सिर्फ I said है ना, तो हमने वैसा का वैसा I said लिख दिया, टोल्ड नहीं किया क्योंकि यहां पे कोई ऑब्जेक्ट है ही नहीं। रिपोर्टिंग वर्ब में अगर ऑब्जेक्ट आएगा तो टोल्ड करना है। इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर दैट लगा दिया, लगा दिया। अब यहां पर ये कौन सा पर्सन है भाई, आई सब्जेक्ट है, फर्स्ट पर्सन है, तो फर्स्ट पर्सन को सब्जेक्ट करेंगे, सब्जेक्ट में भी आई दिया हुआ है तो आई वैसा का वैसा। कौन सा टेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, तो हमने पास्ट कॉन्टिन्यूअस कर दिया। तो I am not का वाज not हो गया, प्लेइंग वैसा का वैसा, फुटबॉल वैसा का वैसा, नथिंग। अगर सेम टू सेम दिया हो तो कोई बात नहीं, अगर चेंजेस हो तो करते हैं चेंजेस, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। यहां पर एक कुछ एग्जांपल्स और है। और आपको एक बात बता दूं, अगर आप नए हैं, आपको आज की क्लास कैसी लगी, मुझे आपका फीडबैक चाहिए बेटा, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं। आप कमेंट में मुझे जरूर बताएं कि आपको क्लास कैसी लगी। अगर आप कुछ चेंजेस चाहते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं। अगर मेरी स्पीड फास्ट है तो बताइए कि सर स्पीड फास्ट है, स्लो है तो बताइए कि स्लो है। आपके सजेशंस हमें बहुत अच्छे लगेंगे क्योंकि हम बदलाव कर पाएंगे। हम ऐसे बिल्कुल लोग नहीं है कि अगर आप कुछ कहोगे तो हम बुरा मान जाएंगे, नहीं, आपके लिए तो पढ़ा रहा हूं, है ना। और अगर आप मुझे नहीं बताएंगे तो मजा नहीं आएंगे। इसलिए अगर आपको अच्छा लगा हो तो अच्छी बातें लिखे कमेंट में, और उन सभी तक इस क्लास को पहुंचाएं जो इंग्लिश को, ग्रामर को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं। आने वाले टाइम में भी अगर कोई ग्रामर पढ़ना चाहे तो उसे Mass Study पर जरूर भेजना। देखिए एक और देखते हैं, he said I am not going to hospital. तो he said, तो he said वैसा का वैसा, यहां पर दैट लगाना था, द लगा दिया, दैट कर दीजिए। फर्स्ट पर्सन है तो फर्स्ट पर्सन में ये सन वाला नियम चलेगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो फर्स्ट पर्सन को चेंज कर दो सब्जेक्ट से, तो आई को सब्जेक्ट ही से चेंज कर दिया, इज एम आर का वॉज वर लगा के सेंटेंस बना दिया।
They said, उन्होंने कहा we are not playing cricket, उन्होंने कहा कि हम क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं। They said वैसा का वैसा, कॉमा हटाकर दैट लगाया, ये भी वी भी फर्स्ट पर्सन है तो फर्स्ट पर्सन को चेंज करते हैं subject of reporting verb, reporting verb का सब्जेक्ट दे है, बाकी इज एम आर को वॉज वर कर दिया और वाक्य हमने बना दी। बहुत आसान है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, ये वापस वही है, सेकंड पर्सन को किससे चेंज करते हैं, सेकंड पर्सन को हम चेंज करते हैं रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट्स। जो मैंने आपको बातें पहले बताई वही बातें इनमें यहाँ पे इस पीपीटी में बना के रखी। ये सारे नोट्स आपको Mass Study App पर मिल जाएँगे या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी आपको मिल जाएँगे। देखिए डायरेक्ट स्पीच को समझिए, है ना, क्या बोल रहा है वो, वो वही बात को रिपीट कर रहा है कि अगर आपको रिपोर्टेड स्पीच में सेकंड पर्सन दिखे तो उसे आप किससे चेंज करेंगे, ऑब्जेक्ट से। किसके ऑब्जेक्ट से, object of reporting verb. Reporting verb यानी बाहर वाला हिस्सा। Sita told me, Sita told, Sita ने मुझे कहा you should do your job. Simple सी बात है, आप पहले ही टोल्ड लगा के दे दिए तो टेंशन ही नहीं है भाई। तो सीता टोल्ड मी, इसको हटाकर दैट लगाया, you second person है तो ऑब्जेक्ट से जाएगा, ऑब्जेक्ट क्या है, मी है, लेकिन हमें यहाँ पर इसको सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, मी को तो आई लिखना पड़ेगा, क्योंकि अगर मी को पीछे लिखते तो हम लिख देते हैं मी, लेकिन यू कौन सी पोजीशन में है, सब्जेक्ट है ना, इस वाक्य का सब्जेक्ट है भाई। देखो you should, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, तो अगर you subject में है तो हम उसकी जगह पर किसी को भी लाएँगे तो उसे भी सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। तो यू को बदल रहे हैं ऑब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट मी है, तो मी का सब्जेक्टिव फॉर्म क्या होता है, मी का सब्जेक्टिव फॉर्म आई होता है, तो हमने आई लिखा, I should do. अब यहाँ पर वापस फैमिली मेंबर आ गया योर, तो योर किसकी फैमिली है, सेकंड पर्सन, वापस ऑब्जेक्ट में जाएँगे मी, तो मी का हमने माई करके कर दिया वर्क। तो हमने माई क्यों किया, क्योंकि यहाँ पर यूअर जो है वो एज एडजेक्टिव फॉर्म में, यू का यूअर एडजेक्टिव फॉर्म है, तो हमने इसे एडजेक्टिव फॉर्म में लिखा माई। आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच अच्छे से आने चाहिए, इसलिए अगर आप मेरा शुरू से कोर्स देखोगे ना तो मैंने पहले आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच ही पढ़ा है, क्योंकि बिना पार्ट्स ऑफ स्पीच के टेंसेस narration पैसिवाइज होते ही नहीं है। You have to study them, इसलिए जाइए पहले वो देखिए, नहीं तो बोलोगे एडजेक्टिव क्या होता है, पजेसिव फॉर्म क्या होता है, है ना, एडजेक्टिव फॉर्म क्या होता है, ध्यान रखना है। तो इसी प्रकार हमें पूरे सेंटेंस में जहाँ जहाँ भी प्रोनाउंस आएँगे सारे बदलाव करते चले जाना है। Indirect speech, यहां पर देखिए अगला, ही सेड टू मी, उसने मुझे कहा you are a dull boy, तो ही सेड टू को सेड टू को कर दिया टोल्ड मी, यहां पर लगाया कॉमा that, you कौन सा पर्सन है, सेकंड है, इसलिए हम मी को बना देंगे आई। वही बात सेम हुई है यहां पर, you are a dull boy, बाकी पूरा का पूरा सेम, आगे कोई प्रोनाउन है ही नहीं।
आगे देखते हैं, ये बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपके लिए दे रखे हैं। जैसे Ram said to Sita you have become greedy. Ram ने सीता से कहा कि तुम क्या बन गई हो, लालची बन गई हो, ग्रीडी बन गई हो। तो Ram told Sita, Ram said to को हमने टोल्ड कर दिया और यहां पर हमने दैट लगा दिया। यू हैव बिकम ग्रीडी, तो ये कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन सीता से रिप्लेस होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट है ना, ऑब्जेक्ट से रिप्लेस करना है। सीता लड़की का नाम है तो शी लगा दिया, और हैज बीन हैव बीन को हम क्या करते हैं, हैज हैव को हेड कर देते हैं, तो यहां पर हेड लगा दिया, बाकी सेम टू सेम है। ही सेड टू हर, उसने उसे कहा, you are a good girl. He told her, said to को टोल्ड कर दिया है ना, और यहां पर दैट लगाया, सेकंड पर्सन को ऑब्जेक्ट से कन्वर्ट किया। हर आने लड़की है तो हर को हमें सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, तो शी होता है, she was a good girl. Reported speech में अगर थर्ड प्रोनाउन होता है, से थर्ड पर्सन आ जाए, मतलब इस सेंटेंस में अगर कोई भी थर्ड पर्सन आ जाए उसमें कोई बदलाव नहीं करते हैं। देखिए यहां पर देखिए, Mohan said to me, Mohan ने मुझे कहा, he will do this work, he will do his work, वह उसका काम करेगा। तो देखिए सबसे पहले तो हमें यह देखना है कि रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग वर्ब में क्या बदलाव करना है, तो सेड टू को टोल्ड कर देना है। तो मोहन टोल्ड मी हो गया, इन्वर्टेड कॉमा हटाकर दैट लगा दिया। अब ये कौन सा पर्सन है भाई, तो ही, शी, इट और दे, ये चारों के चारों काय में आते हैं, ये आते हैं थर्ड पर्सन में, तो इनमें कोई चेंज नहीं करना है, ही वैसा का वैसा लिख देंगे और विल को वुड, बाकी चेंजेस करने हैं, प्रोनाउन के चेंजेस नहीं होंगे, बाकी तो होंगे ना। तो हमने विल को क्या कर दिया, वुड कर दिया, वुड डू, और ये हीज भी वैसा का वैसा वर्क, ठीक है। इन द सेम वे ये देखिए, आई सेड टू हिम, मैंने उसे कहा, ही इज वाइज पर्सन, तो इसको जब कन्वर्ट करेंगे तो आई सेड टू को टोल्ड कर दिया, हिम वैसा का वैसा, दैट, और यहां पर ये ही इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है तो ही वैसा का वैसा, इज एम आर को वॉज वर कर दिया, voice person same to same हो गया। तो आप कर सकते हैं, he said to you he is an honest person, तो ही सेड टू को हमने टोल्ड कर दिया, he told you that he was an honest person, मतलब ही को ही रखा है, बाकी कोई चेंजेस नहीं करना है। शॉर्ट ट्रिक यहां पर लिखी हुई है, आप शॉर्ट ट्रिक भी देख सकते हैं। क्या शॉर्ट ट्रिक है? इस प्रकार संक्षेप में प्रोनाउन को सन फार्मूला में बदला जाता है। सन में एस का अर्थ होता है सब्जेक्ट, ओ का अर्थ होता है ऑब्जेक्ट और एन का अर्थ होता है नो चेंज। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए, चूंकि आज मैंने आपको क्या-क्या बता दिया आगे बढ़ने से पहले कि भाई कैसे हम प्रोनाउन का चेंज करते हैं। तीन चेंजेस होते हैं, प्रोनाउन का चेंज होता है। अब अगला हम देखेंगे टेंस का चेंज। किसका चेंज देखेंगे बेटा? टेंस का चेंज देखेंगे कि कैसे प्रेजेंट इंडेफिनेट को हम पास्ट इंडेफिनेट करते हैं, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस को पास्ट कॉन्टिन्यूअस करते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट। तो जो अंदर में इज एम आर को वॉज वर कर रहा था ना, जैसे मैंने यहाँ पे एम को वॉज बना दिया, तो इसको बोलते हैं चेंज ऑफ टेंसेस। ये हम अगले लेक्चर में कवर करेंगे क्योंकि एक क्लास मैं नहीं चाहता हूं कि बहुत लंबी हो। हर बच्चे की कैपेसिटी होती है 40 टू 45 मिनट्स पढ़ने की। तो मान के चलता हूं कि ज्यादा लंबा दो चार घंटे खींचूंगा तो पीछे भूल जाओगे, आगे भूल जाओगे। इसे एक एक ब्रेक में कवर करो। आज जो मैंने पढ़ाया इसको अच्छे से रिवाइज करो। क्या क्या पढ़ाया कि भाई Besics Rules narration होता क्या है, narration का मतलब नरेट करना होता है, उसको दो भागों में बांटते हैं। narration को ही स्पीच कहा जाता है, डायरेक्ट स्पीच होता है, एक होता है आपका indirect speech. उसके अलावा मैंने आपको समझाया कि भाई क्या क्या बेसिक चेंजेस करते हैं, इन्वर्टेड कॉमा हटाकर क्या लगाते हैं, सेट टू को टोल्ड में कन्वर्ट करते हैं, ये सारी बेसिक बातें मैंने आपको बता दी। अब अगली क्लास में हम देखेंगे, हम देखेंगे कि चेंज ऑफ टेंस वर्ब, ये टेंसेस को कैसे बदलते हैं और चेंज ऑफ सर्टेन वर्ड्स, ये दो नियम कवर करके फिर हम प्रॉपर प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करनी है। मुझे पता है कि अभी तो narration शुरू भी नहीं हुआ है, अभी तो नियम ही चल रहे हैं। अगली क्लास में थोड़े सा नियम खत्म हो जाके हम स्टार्ट कर देंगे, लेकिन स्टेप बाय स्टेप जाएंगे तो that would be beneficial for you. I hope आपको आज की क्लास काफी समझ में आई होगी। कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं, और क्या आप अगला पार्ट चाहते हैं ये भी बताएं। दूसरा, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे स्पोकन इंग्लिश के कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारे कुछ स्पोकन इंग्लिश के कोर्सेज हैं जो लाखों बच्चों ने ज्वाइन किया है इस कोर्स को, आप भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आप बेसिक्स इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो बेस्ट स्पोकन इंग्लिश कोर्स आपके लिए बना है। अगर आपकी इंग्लिश थोड़ी बहुत अच्छी है, समझ में आती है, प्रैक्टिस नहीं हो पाती है इसलिए भूल जाते हो, तो प्रैक्टिस करने के लिए ये हमारा एक्सपर्ट एडवांस बैच है। एक्सपर्ट एडवांस बैच में हम आपको सिर्फ प्रैक्टिस करवाते हैं अलग-अलग टॉपिक में पंद्रह पंद्रह बीस बच्चों का ग्रुप बनाकर। इसके अलावा छोटे बच्चों के लिए हमारे पास किड्स बैच है। अगर आप अकेले पढ़ना चाहते हैं तो पर्सनल इंग्लिश ट्रेनर जो है आप हायर कर सकते हैं, जहां पर वन टू वन क्लास होगी और आपको टीचर अकेले को ट्रेन करेगा, पूरा फोकस वन आवर आपके लिए रहेगा। तीस दिन की क्लास आप बुक कर सकते हैं। ये मेरी बुक है, इस बुक को आप जरूर ज्वाइन करें। चलिए बाकी सारी आप विजिट कर सकते हैं Mass Study App पर। आई होप कि आज की क्लास काफी अच्छी रही होगी। मिलेंगे अगली क्लास में कुछ नए के साथ narration के पार्ट टू में। Thank you so much.